दोस्तों, इन्फिनिक्स ने इंडियन मार्केट में फाइनली अपना एक तगड़ा फ़ोन infinix gt 10 Pro को इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया है। और दोस्तों, इस फ़ोन का प्री बुकिंग स्टार्ट हो चुका है। अब आप इस फ़ोन को प्री बुक कर सकते हैं flipkart पे जा कर के। और दोस्तों, इस फ़ोन का डिमांड इतना ज़्यादा है कि ये फ़ोन तुरंत ही स्टॉक में आ रहा है और फिर तुरंत ही आउट ऑफ स्टॉक हो जा रहा है। और बहुत सारे लोगों को एक प्रॉब्लम आ रहा है कि जब इस फ़ोन को प्री बुक कर रहे हैं तो पूरा डिस्काउंट नहीं मिल रहा है दो हज़ार रुपये का। और दोस्तों, आपको बता दें कि मैं पिछले वीडियो में ही क्लियर कर दिया था कि ये फ़ोन सत्रह नौ सौ निन्यानवे में ही मिलेगा और आई सी आई सी आई बैंक के कार्ड पे दो हज़ार का डिस्काउंट मिलेगा, चाहे वो कार्ड क्रेडिट हो या फिर डेबिट हो, दोनों ही कार्डों पे डिस्काउंट मिलेगा। लेकिन बहुत सारे लोगों को ये डिस्काउंट नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि आप जिस कार्ड को अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, अगर उस कार्ड को अभी रिसेंटली ही यूज कर चुके होंगे flipkart पे कोई भी प्रोडक्ट को परचेज करने में, खास करके किसी फ़ोन को ही परचेज करने में या फिर कोई भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट को परचेज करने में, तो फिर पूरा का पूरा डिस्काउंट 2000 का आपको नहीं मिलेगा, ठीक है, 1200 का मिलेगा या 1000 का मिलेगा, कुछ इसी टाइप का डिस्काउंट मिलेगा। तो आप लोग अगर इस फ़ोन पे पूरा का डिस्काउंट चाहते हैं कि पूरा मुझे 2000 का डिस्काउंट मिले, तो आप लोग एक फ्रेश कार्ड को अप्लाई कीजिए जिसको कि आप रिसेंटली पहले यूज नहीं किए होंगे, कार्ड एकदम फ्रेश होना चाहिए। उस कार्ड को जब आप अप्लाई करेंगे तो पूरा आपको दो हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिलेगा। और 2000 के डिस्काउंट के बाद ये फ़ोन सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया में एकदम सही डील होने वाला है। और आपको इस फ़ोन के बारे में कुछ चीज़ें बता देते हैं जो कि हो सकता है आप लोग नहीं जान रहे होंगे या आप लोगों को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होगा। दोस्तों देखिए, ये phone dedicated SIM card slot के साथ आ रहा है। इसमें दो सिम और एक मेमोरी कार्ड आप एक साथ लगा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों देखिए, ये फ़ोन लगभग 14 5G बैंड के सपोर्ट के साथ आ रहा है, तो 5G के कनेक्टिविटी में भी फ़ोन बहुत बढ़िया है। और दोस्तों इस फ़ोन में 3.5 एम एम का हेडफोन जैक भी दिया गया है। और इस फ़ोन का बैक पैनल पॉलीकार्बोनेट का रहने वाला है, लेकिन फ़ोन बैक साइड से लुक वाइज बहुत बढ़िया होने वाला है। और कैमरा के पास कुछ एलईडी लाइट दिया गया है जो कि वर्क करेगा जब आप चार्ज में फ़ोन को लगाएंगे उस टाइम पे, और जब कोई नोटिफिकेशन आएगा उस टाइम पे, या फिर जब आप म्यूजिक को ऑन करके और उसमें आप सिंक कर देंगे तो म्यूजिक बीट्स पे भी लाइट जलेगा, जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत सा लगता है। और इस फ़ोन में एक फ़ीचर दिया गया है बाईपास चार्जिंग का फीचर, तो आप गेमिंग करते टाइम पे भी फ़ोन को जब आप चार्ज में लगाएंगे तो फ़ोन बिल्कुल भी हीट नहीं करेगा, और फ़ोन हीट नहीं करेगा तो परफॉर्मेंस और तगड़ा निकाल के देगा। और इस फीचर के साथ ये फ़ोन एक गेमिंग करने वाले यूज़र के लिए ना एकदम बेस्ट बन जाता है।
हो सकता है कि आप लोग ये सब चीज़ें नहीं जान रहे होंगे, इसलिए मैं बता दिया हूँ। बाद बाकी इस फ़ोन के बारे में आप सारा डिटेल जान रहे होंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा वीडियो ऑलरेडी बन चुका है, तो इसलिए मैं आपका समय बर्बाद नहीं करूँगा फिर से वही सब डिटेल बताने में। और आप लोग अगर इस फ़ोन को प्री बुक नहीं कर पाते हैं, ठीक है, कहीं अगर ये फ़ोन आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है, उसके बाद फिर स्टॉक में नहीं आता है, तो आपको थोड़ा सा वेट करना है, ठीक है, फिर से ये फ़ोन स्टॉक में आएगा ही आएगा, क्योंकि इस फ़ोन में जो जो चीज़ें दिया गया है ना, उसके हिसाब से ये फ़ोन बहुत ज़्यादा डिमांडिंग स्मार्टफोन बन चुका है। और वाकई में आप भी अगर देखिएगा और समझने का कोशिश कीजिएगा तो जिस प्राइस पॉइंट पे इस फ़ोन को लॉन्च किया गया है डिस्काउंट के बाद, इस प्राइस पॉइंट पे कोई भी स्मार्टफोन ये सब चीज़ें नहीं दे रहा है, इसलिए दोस्तों ये फ़ोन बहुत ज़्यादा डिमांडिंग होने वाला है। वैसे दोस्तों जो जो चीज़ें मुझे बताना ज़रूरी लगा आपको इस स्मार्टफोन से रिलेटेड, वो सब चीज़ें आपको बता दिए हैं। वैसे thank you so much for watching this video.